भगवान शिव के दूसरे ज्योतिर्लिंग मल्लिकार्जुन की कथा। कथा के अनुसार भगवान शंकर के दोनों पुत्रों में आपस में इस बात पर विवाद हो गया कि पहले किसका विवाह होगा। जब श्री गणेश जी और श्री कार्तिकेय जी जब विवाद में किसी हल पर नहीं पहुँच पाए तो दोनों अपना अपना मत लेकर भगवान शंकर और माता पार्वती जी के पास आए। अपने दोनों पुत्रों को इस प्रकार लड़ता देख पहले माता पिता ने दोनों को समझाने की कोशिश की, परंतु जब वे किसी भी प्रकार से गणेश और कार्तिकेय को समझाने में सफल नहीं हुए तो उन्होंने दोनों के सामने एक शर्त रखी। दोनों से कहा कि आप दोनों में से जो पूरी पृथ्वी का चक्कर लगा के सबसे पहले आ जाएगा, उसी का विवाह सबसे पहले कर दिया जाएगा। विवाह की यह शर्त सुनकर दोनों बहुत प्रसन्न हुए। कार्तिकेय जी का वाहन मयूर था, इसलिए वे तो शीघ्र ही अपने वाहन पर सवार होकर इस कार्य को पूरा करने के लिए चल दिए। परंतु समस्या श्री गणेश जी के सामने आई। उनका वाहन मूषक है और मूषक मंद गति का जीव है। अपने वाहन की गति का विचार आते ही श्री गणेश जी समझ गए कि वे इस प्रतियोगिता में इस वाहन से नहीं जीत सकते। श्री गणेश जी हैं चतुर बुद्धि, तभी तो उन्हें बुद्धि का देव स्थान प्राप्त है। बस उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्रतियोगिता जीतने का एक मध्य का मार्ग निकाला और शास्त्रों का अनुसरण करते हुए अपने माता पिता की प्रदक्षिणा करनी आरंभ कर दी। शास्त्रों के अनुसार माता पिता भी पृथ्वी के समान होते हैं। माता पिता उनकी बुद्धि की चतुरता को समझ गई और उन्होंने श्री गणेश जी को कामना पूरी होने का आशीर्वाद दे दिया। शर्त के अनुसार श्री गणेश जी का विवाह सिद्धि और बुद्धि नाम की दो कन्याओं से कर दिया गया। पूरी पृथ्वी की प्रदक्षिणा करके जब कार्तिकेय भगवान वापस लौटे तो उन्हें देखा कि गणेश जी का विवाह तो हो चुका है और वे शर्त हार गए। श्री गणेश जी की बुद्धिमानी से कार्तिकेय नाराज होकर श्री शैल पर्वत पर चले गए और श्री शैल पर्वत पर माता पार्वती जी कार्तिकेय को समझाने के लिए गई और भगवान शंकर भी यहाँ ज्योतिर्लिंग के रूप में अपनी पुत्री से आग्रह करने के लिए पहुँच गए। उसी समय श्री शैल पर्वत पर मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग की स्थापना हुई। इस पर्वत पर शिव का पूजन करना पुण्यकारी माना गया है। श्री मल्लिकार्जुन मंदिर निर्माण कथा इस पौराणिक कथा के अलावा श्री मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के संबंध में एक किंवदंती भी प्रसिद्ध है। किंवदंती के अनुसार एक समय की बात है, श्री शैल पर्वत के निकट एक राजा था जिसका नाम चंद्रगुप्त था। उस राजा की एक कन्या थी। वह कन्या अपने किसी मनोकामना की पूर्ति हेतु महलों को छोड़कर श्री शैल पर्वत पर स्थित एक आश्रम में रह रही थी। उस कन्या के पास एक सुंदर गाय थी। प्रति रात्रि जब कन्या सो जाती थी तो उसी गाय का दूध कोई दूह कर ले जाता था।
एक रात्रि कन्या सोई नहीं और जागकर चोर को पकड़ने का प्रयास करने लगी। रात्रि हुई, चोर आया। कन्या चोर को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागी, परंतु कुछ दूरी पर जाने पर उसे केवल वहाँ शिवलिंग ही मिला। कन्या ने उसी समय उस शिवलिंग पर श्री मल्लिकार्जुन मंदिर का निर्माण करवाया। प्रतिवर्ष यहाँ शिवरात्रि के अवसर पर एक विशाल मेले का आयोजन होता है। वही स्थान आज श्री मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के नाम से प्रसिद्ध है। इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन से भक्तों की इच्छा पूरी होती है और वह व्यक्ति इस लोक में सब सुख भोग कर अन्य लोक में श्री विष्णु धाम को जाता है। ज्योतिर्लिंगों की कथा सुनने से उनके दर्शन का पुण्य मिलता है।